defines you Hope to cooking cooking with Priya आज मैं आपके साथ शेर करोंगी बहुती काम की रेसिपी जो हमारे रोजन अही काम में आती है वो है चाय का मसाला मसाले वाली चाय जो हम मार्केट में पीते हैं उससे कई घुना टेश्टी चाय का मसाला हम घर पे ही बना सकते हैं उसके लिए हमें एक रेशो होता है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस रेशो के साथ आपको चाय का मसाला बनाना है तो मैं गारंटी के साथ कर सकती हूँ कि आपके घरता एक कोना महग जाएगा हॉममेट चाय मसाला रेशीपी इसको बनाना बहुत ही आसान है और सिर्फ पांच मिनट में हम इसको बना लेंगे तो आई बनाना शुरू करते हैं पचास ग्राम लिये हमने सौंट यह साबूत है इसको कूट के हम इसका पाऊडर करेंगे आप चाहे तो इसका पाऊडर भी ले सकते हैं ये मारकेत में आसानी से मिल जाता है 15 ग्राम लिए हमने हरी लाईची 4 पीस लिए हमने काली बड़ी लाईची के ये optional आप चाहे तो डाल सकते हैं इससे कुछभू अच्छी आती है 10 ग्राम लिए हमने काली मीर्च साबुत 10 ग्राम लिए हमने लॉंग 10 पीस लिए हमने दाल चेनी के दो साबुत लिया हैं मैंने जाइफल इसको हमें बारी करेंगे 10 घ्राम हमें चैहिए जावीतरी अब हम एक पेन डेस पे रख देते हैं और जो मसाले हैं उनको हम रोष्ट करेंगे सबसे पहले हम गेस ओन करेंगे गेस ओन करके हम जो साबुत मसाले लिया थे वह सब हम इसमें डालेंगे और इसको एक मिनट तक हम चलाते रहेंगे तक यह अच्छी तरह भून जाए यह देखिए सारे मसाले जो हमने लिए थे यह सब हम इसमें डाल देंगे और इनको हम लगातार चलाएंगे इस तरह एक मिनट तक हमें इसको चलाना है ऐसा करने से मसाले की कुश्पु बहुत ही अच्छी आती है आप एक बार इस रेसिपी को बना के देखिए आप बजार का चाय का मसाला दाना भूली जाएंगे बहुत ही स्वादिश्ट और तेश्टी चाय का मसाला बनेगा एक मिनट हो कहें हैं अब गेस की फ्लेम को मैं बंद कर देती हूँ और इनको निकाल लेती हूँ सौट को मैंने कूट के अध कच्रा कर लिया है इस तरह अब हम सारे मसाले मिक्सी के जार में डालेंगे सबी मसालों को मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है अब इन्हें हम ग्राइंट करेंगे बिल्कुल हमें महीन पाउडर के फॉम में इनको लाना है चाई का मसाला हमने बिल्कुल महीन पाउडर के फॉम में पीस लिया है अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं की तयार हो जाएगी ये मसाला साल भर तक खराब नहीं होगा इसे एट एट कंटेनर में भरका रखे और चाय के मज़े ले मुझे उमीद है कि आपको मेरी ये मसाले वाली चाय की रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें ज्याद